इस्क्लेमर मूवमेंट्स ऑब्ज़र्व की जब उसने उन मूवमेंट्स देखा तो उसने उन सिग्नल्स को ओर्थ पैज़ा तब साइनटिस्ट ने ईए फैसला किया कि वहाँ पे ऐलियंस है दरासल वहाँ पे कुछ ऐलियंस के फॉसल्स भी पाए गया है और वहाँ पे इतने सारे fossils हैं कि ए साइंटिस्ट को लगता है कि वहाँ पे सच में aliens exist करता है तो चलिए कुछ फोटोज देखते हैं जो मार्स रोवर ने घीची थी यही वो फोटोज हैं जो मार्स रोवर ने capture की थी मार्स पे दरसल ये सब aliens के fossil की तरह दिते हैं और जब साइंटिस्ट ने इनकी mineral property चेक की तब उन्हें पता चला कि ये सब fossils हैं तो क्या सच में मार्स पे aliens हैं और ये उन ही के fossils हैं दरसल मार्स रोवर ने इन फोटोज को मार्स पर ही capture किया है अगर आप इन फोटोज को ध्यान से दिखेंगे तो आपको कुछ alien life नज़राएंगी साइंटिस्ट को तो यही लगता है कि मार्स पे aliens हैं तो चड़िये देखते हैं मार्स बना कैसे था चार बिलियन यहर्स पहले मार्स बिलकुल आज की तरह दिखता था तब एक asteroid ने मार्स को टकर दी जैसे बिलकुल लड़ के साथ हुआ और उसी टकर ने मार्स पे एक गरम crater बना दिया वो crater 1100 माईल्स लंबा था वो crater उस asteroid का 1 by 10 था जिसने अर्थ को मारा था वो crater बहुत खतरनाक था और उस crater को अर्जीरिया के नाम से बुलाया जाता है लेकिन उसने life को वहाँ से खतर नहीं किया उसने तो वहाँ पे life को बना दिया मतलब जैसा और्थ पे हुआ था उसका बिलकुल उल्टा हुआ उस asteroid ने मार्स पे life को बनाया और उसी की वज़े से मार्स पे कुछ life forms डेवलप हुए ऐसा कुछ साइंटिस्स मानते हैं और उन्होंने उनकी बहुत साइफ फोटेजर्स भी देखिये और कुछ water deposits भी वहाँ पे पाए गये हैं कहीं नहीं वहाँ पे ice और कुछ water lakes भी पाए गये हैं ऐसा कुछ साइंटिस्स मानते हैं आप एलन मस्क का ये tweet देखिये जिसमें उन्होंने कहा था कि aliens तुमने आने में थोड़ी देर कर दी वैसे तुम्हारा स्वागत है एलन मस्क ने भी कहा है कि अभी और्थ पे aliens अगर आये तो world war भी हो सकता है aliens on humans के बीच झाल